हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ अप्रैल से लेकर सिक्सटीन अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Aries, Taurus, Gemini, Cancer यानी कि मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। और देखिए सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी इंसान से, जगह से, ऑर्गेनाइजेशन से या अगेन मैं कहूँगी किसी भी चीज़ से आप इमोशनली बहुत कनेक्टेड थे तो वो इमोशनल टाइज आप कट करते हुए दिख रहे हैं और बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि जो भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाहते हैं उसी से रिलेटेड एक प्लानिंग कर रहे हैं, एक स्ट्रेटेजी बना रहे हैं। और क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है तो कोई फीमेल काफ़ी सपोर्टिव आपकी you know planning में, आपकी स्ट्रेटेजी में या फिर प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड किसी भी चीज़ को लेकर रहती हुई दिख रही हैं। और अगेन मैं कहूँगी पावर, पोजीशन, अथॉरिटी या तो आप चाह रहे हैं या फिर आपको मिल रही है। एंड ओवरऑल एक लॉजिकल अप्रोच रखते हुए दिख रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। फिर से पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेकर आप इमोशनल हो रहे थे, सेंटिमेंटल हो रहे थे, तो इस वीक आपको ऐसा लग सकता है बस बहुत हो गया, अब नहीं और इमोशनल होना, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होके अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करना है और उसको कैसे अचीव कर सकते हैं उसी पे ही अगेन अटेंशन देना है। जो भी डिस्ट्रैक्शंस अगर पीछे रही हों तो उन डिस्ट्रैक्शंस को भी आप क्लियर कर रहे हैं या फिर वो डिस्ट्रैक्शंस भी क्लियर हो रही हैं और सिर्फ और सिर्फ गोल, मकसद पे आप फोकस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। देखिए सबसे पहली चीज़, दोनों ही फ्रंट्स के लिए सोर्ड्स के कार्ड्स हैं और जो लोग काफ़ी टाइम से मेरे वीडियोस देख रहे हैं अभी तक समझ गए होंगे, swords means logical thinking, swords means you know mind से चीज़ों को डील करना। तो कहीं पर्सनल फ्रंट में भी अगर पीछे किसी भी चीज़ को लेकर इमोशनल हो रहे थे, सेंटिमेंटल हो रहे थे, तो इस वीक कहीं आप you know अपने इमोशंस, अपने सेंटिमेंट्स को साइड पर रखते हुए दिख रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट में कोई मेल फिगर सपोर्टिव रह सकते हैं या फिर देखिए किसी मेल फिगर की इंटरफेरेंस, इन्वॉल्वमेंट रह सकती है। और फिर से कहूँगी प्रोफेशनल फ्रंट में किसी फीमेल फिगर की इन्वॉल्वमेंट या इंटरफेरेंस भी कुछ Aries के लिए रहती हुई दिख रही है। Power, position, authority personal front में किसी भी चीज़ को लेकर आपको मिल रही है या फिर बहुत अथॉरिटेटिवली आप चीज़ों को डील कर रहे हैं।
थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग आप हो सकते हैं, थोड़ा सा आप चीज़ों को मैनिपुलेट भी इन अ हेल्दी वे करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं पर्सनल फ्रंट में भी जो आप चाह रहे हैं आप सिर्फ ही सिर्फ और सिर्फ उसी चीज़ पे फोकस कर रहे हैं। बाकी जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, बाकी जो भी चीज़ें आपको अपने गोल से परे कर रही हैं, आप उनको हटाते हुए दिख रहे हैं। देखिए नटशेल में इस वीक कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। आप अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस या फिर रिलेशनशिप्स पे इतना फोकस नहीं कर रहे हैं। या मैं कहूँगी कि इस वीक आपके लिए you know ये सब चीज़ें इतनी अहमियत, इतनी इम्पोर्टेंस नहीं रख रही हैं। इस वीक कहीं दोनों ही फ्रंट्स के लिए आपका गोल, आपका मकसद, आप क्या चाहते हैं, उससे रिलेटेड क्या प्लानिंग रहनी चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी आप बनाएं, कैसे उन चीज़ों को अचीव करें, इन्हीं के ऊपर आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और दोनों ही फ्रंट्स के लिए आपका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत ब्लंट रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि you know किसी को आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन हर्ट भी करे, तो थोड़ा सा इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट में आप ब्लंट और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो के अपनी बात को कह रहे हैं, अपना कम्युनिकेशन रख रहे हैं, लेकिन एक मैच्योर you know straight forwardness रहती हुई दिख रही है। एंड अब इन जनरल की एनर्जीज और गाइडेंस के लिए देखें तो आपके लिए ब्रेक थ्रू का कार्ड है। तो सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि कोई भी चीज़ पीछे अगर आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही थी, लिमिट कर रही थी, जहाँ पे कुछ Aries के लिए हो सकता है आप थोड़ा सा घुट भी रहे थे, आप थोड़ा सा परेशान भी हो रहे थे, तो इस वीक उन्हीं सारी लिमिटेशंस, उन्हीं सारे रिस्ट्रिक्शंस को आप तोड़ते हुए अपने सेल्फ को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं। और यही आपके लिए Aries गाइडेंस भी रहेगी कि जो भी चीज़ आपको सप्रेस कर रही है या फिर लिमिट कर रही है, रिस्ट्रिक्ट कर रही है, उस सब को तोड़ें और आपका सेल्फ क्या चाहता है, आप you know कुछ कहना चाहते हैं, अ, कोई बात अपनी किसी से करना चाहते हैं, अपने लिए स्टैंड्स लेना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं तो खुल के करें, अपने आप को बियॉन्ड द पॉइंट आप ना बांधें। कुछ के लिए हो सकता है फिर से मैं कहूँगी कि आप ऐसी एनर्जीज़ में ऑलरेडी हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए फोर्थ हाउस का कार्ड है और कालपुरुष की कुंडली में चौथा घर चंद्रमा का होता है और इस हिसाब से सफ़ेद रंग यानी कि वाइट कलर आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा आप इमोशनली लो फील कर सकते हैं, जहाँ पे कुछ के लिए हो सकता है कि मूड स्विंग्स हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि वो सेटिस्फेक्शन, वो हैप्पीनेस, वो जॉय आप नहीं महसूस कर रहे हैं। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन अगर हम ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो हो सकता है कि किसी चीज़, किसी इंसान, किसी जगह या फिर कोई भी अगेन चीज़ हो सकती है, उसके साथ इमोशनल एक अटैचमेंट आप बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, या फिर पीछे आपने उस चीज़, इंसान, जगह को बहुत ज़्यादा दिया, बहुत आप लविंग रहे, बहुत आप केयरिंग रहे, और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि सामने से आपको उस तरीके का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। यानी कि अगर कोई इंसान है तो वो इतना रिगार्ड आपको नहीं कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी वो लव केयर नहीं आपको दिखा रहे हैं। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है, जगह है, तब भी देखिए जिस तरीके का एक आपको रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, फिर से मैं कहूँगी वो सामने से नहीं मिल रहा है। और ब्रॉडर लेवल के लिए अगेन यही एक रीज़न रहता हुआ दिख रहा है जिसकी वजह से एक मूड स्विंग्स हो रहे हैं, इमोशनली आप लो फील कर रहे हैं। और मैंने हमेशा कहा है Taurus, जब भी भी प्रोफेशनल फ्रंट में हम चीज़ों को लेकर या फिर किसी इंसान या किसी भी चीज़ को लेकर, मैं फिर से कहूँगी बहुत ज़्यादा you know emotional हो जाते हैं, सेंटिमेंटल हो जाते हैं, उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन कहीं हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं जिसकी वजह से फिर हम आगे जाके परेशान होते हैं। तो एक ये रीज़न बहुत सारे Taurus के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए कार्ड की तरफ से आपके लिए यही एडवाइस होगी कि अपने आप को इमोशनली बहुत स्ट्रांग बनाएं, हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें और बियॉन्ड द पॉइंट आप गिविंग या फिर you know over किसी भी चीज़ इंसान के लिए ना करें, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है हर्ट के लिए, ये बहुत बड़ा रीज़न होता है खुद को परेशान करने के लिए। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि बहुत कॉन्फिडेंट आप पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं। तो देखिए दोनों ही कार्ड्स का अगर कंपैरिजन करें या फिर दोनों ही फ्रंट्स का हम कंपैरिजन करें तो प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं इमोशनली लो फील कर रहे हैं और यहाँ पर हो सकता है कि उतना कॉन्फिडेंट भी आप चीज़ों को लेकर नहीं महसूस कर रहे हैं। वहीं पर्सनल फ्रंट में बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है और इसी कॉन्फिडेंस के बेसिस पे या फिर अदरवाइज भी आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। जो भी you know personal front से रिलेटेड एरिया है जिसमें आप फोकस कर रहे हैं, कुछ के लिए आपके बच्चे हो सकते हैं, कुछ के लिए आपके स्पाउस हो सकते हैं, कुछ के लिए आपके लवर हो सकते हैं, कुछ के लिए ओवरऑल ही आपकी फैमिली हो सकती है। अगेन कोई भी पर्सनल फ्रंट का एरिया हो सकता है, उसमें कैसे एक ग्रोथ आए, कैसे एक प्रोग्रेस आए, उसके बारे में सोच रहे हैं, कैसे चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएं।
उसके बारे में सोच रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए इस कार्ड में जो फिगर हैं उन्होंने ग्लोब हाथ में पकड़ा हुआ है। ग्लोब यानी कि दुनिया का नक्शा। तो कोई पॉजिटिव न्यूज़, कोई पॉजिटिव समाचार भी आपको कहीं से मिलता हुआ दिख रहा है, जो एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट लेकर आता हुआ दिख रहा है। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल की एनर्जीज और गाइडेंस के लिए यहाँ पे कंट्रोल का कार्ड है। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप किसी भी चीज़ को लेकर ओवर कंट्रोलिंग हो रहे हैं Taurus, तो एक बैलेंस इसमें लेकर आएँ। और अगर आप किसी भी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा you know मैं कहूँगी कि सबमिसिव हो रहे हैं या फिर बहुत एक सरेंडर मोड में रह रहे हैं, तो यहाँ पे ये कार्ड कहता है कि चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप असर्टिवली, कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ें। तो यहाँ पर basically control in a balance and a positive way करने की ज़रूरत है, यही आप लोगों के लिए गाइडेंस है। और इसी कार्ड के हिसाब से हम दोनों फ्रंट्स के कार्ड्स को देखें तो कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा फिक्सेटेड होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा सिस्टमैटिकली, थोड़ा सा ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है। क्योंकि देखिए यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप ना बहुत, जैसे बोल रहे हैं ना कि अपने आप को ढीला छोड़ दिया और डिसिप्लिन नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, कहीं बहुत सबमिसिव हो रहे हैं या लोगों से ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, लोगों की बात ज़्यादा सुन रहे हैं। तो इस हिसाब से देखिए गाइडेंस का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा कंट्रोल लें, लॉजिकली चीज़ों को डील करें और माइंड से चीज़ों को डील करें। एंड अगर हम पर्सनल फ्रंट के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि आप थोड़े से ज़्यादा कंट्रोलिंग हो रहे हैं, तो यहाँ पे आपने इस कंट्रोल को कम करना है, इस कंट्रोल को in a balanced way use करना है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द नॉर्थ नोड का कार्ड है और द नॉर्थ नोड एस्ट्रोलॉजी में राहु ग्रह को रिप्रेजेंट करते हैं। इसके हिसाब से देखिए all shades of blue black इस वीक आप अवॉइड करें। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द टॉवर, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एक उथल पुथल, एक शेकीनेस सी रहती हुई दिख रही है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन इतना मैं कह सकती हूँ जेमिनीज की कोई बहुत बड़ी बात नहीं रहेगी, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है।
तो फिर से देखिए टॉवर के कार्ड को देखें तो एक उथल-पुथल रहती हुई दिख रही है, एक शेकीनेस सी रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को आपने बड़े शिद्दत से, बड़ी मेहनत से बनाया यहाँ पे कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट, कुछ के लिए कोई टीम, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। वो आपको ऐसे लग रहा है कि टूट रही है, बिखर रही है और इसलिए आप परेशान हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बड़े कंफर्टेबल आप किसी you know अपने कंफर्ट जोन में बैठे हुए थे, सडनली उसमें से आपको बाहर निकलना पड़ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी फीलिंग, किसी इमोशन को आप बहुत टाइम से सप्रेस कर रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस और ज़्यादा ये फीलिंग, ये इमोशन आप नहीं अंदर कंटेन कर पाएंगे और सडनली आपका you know went out हो रहा है या फिर आप वेंट आउट कर रहे हैं। तो देखिए ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा। ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड उथल पुथल या फिर एक शेकीनेस वाली एनर्जीज रहने की बात करता है। और नटशेल में फिर से मैं आपको बताऊं, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, आपकी जॉब हो सकती है, वर्क फ्रंट में किसी के साथ कोई डील हो सकती है, अगेन कोई भी चीज़ रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि किसी पॉजिटिव आउटकम, किसी पॉजिटिव रिजल्ट को आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आपको you know उम्मीद रह रही है कि भाई इस हफ्ते आपको मिल जाएगा, तो वो थोड़ा सा डिले होता हुआ दिख रहा है। आप थोड़ा अच्छे से मेरी बात को सुने, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपको वो आउटकम नहीं मिलेगा, यानी कि पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिलेगा। मैं सिर्फ आपको ये कह रही हूँ कि इस वीक नहीं मिलेगा, थोड़ा सा डिले रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं ईगो इश्यूज किसी लव्ड वन के साथ या फिर अदरवाइज रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि ज़्यादा ही you know strongly अपने लिए स्टैंड ले रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा एरोगेंट आप किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं या फिर कोई इंसान आपके पर्सनल फ्रंट में है, उनकी ऐसी एनर्जीज है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं। और ओवरऑल के लिए आपको ऐसा लग सकता है जेमिनीज कि लोग आपके पीछे से बात कर रहे हैं, लोग you know सामने से जो बहुत अच्छे से आपके लिए कह रहे हैं, बातें कर रहे हैं, पीछे से कहीं उतना अच्छा आपके लिए नहीं कह रहे हैं। ये भी कुछ जेमिनीज को लग सकता है या फिर कुछ जेमिनीज के लिए रह सकता है। और अब देखते हैं जेमिनीज के आपके लिए क्या गाइडेंस है या फिर इन जनरल की एनर्जीज हैं। तो देखिए सप्रेशन का कार्ड कहता है कि ओवरऑल ही इस वीक हो सकता है कि आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, बहुत सारी चीज़ों में आप खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से जितना आप कर सकते हैं उससे ज़्यादा काम कर रहे हैं।
एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला मैसेज जेमिनीज आपके लिए यही होगा कि थोड़ा सा अपने वर्कलोड को, थोड़ा सा अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को आप ऑफलोड करें, क्योंकि अगर ऐसा आपने अभी नहीं किया तो हो सकता है कि हाल फिलहाल आप इस चीज़ को नहीं रियलाइज़ कर पाएँ, लेकिन आगे चल के आप काफ़ी परेशान रह सकते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी आपके लिए गाइडेंस यही है कि अपने वर्क प्रेशर को या फिर you know responsibilities अगर हैं उनको थोड़ा सा आप ज़रूर कम करें और थोड़ा सा खुल के चीज़ों को करें, अपने लिए स्टैंड लें। और यहाँ पे देखिए एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि ओवर कॉन्फिडेंट या फिर ओवर असर्टिव भी ना हो, in a very balanced way. Again आप अपने लिए स्टैंड लें, जो कहना चाहते हैं वो कहें, जो करना चाहते हैं वो करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन लो रहता हुआ दिख रहा है। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से या तो कोई चीज़ एंड हो रही है या फिर किसी चीज़ को आप नए सिरे से या फिर अदरवाइज भी शुरू करना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं और इसीलिए कहीं आप थोड़ा सा you know low in energy रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रह रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि वो ग्रोथ, वो प्रोग्रेस नहीं हो रही है जो आप डिज़र्व करते हैं, जो आप चाहते हैं या फिर जो आपका मकसद है, और इसीलिए कहीं अगेन एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रहता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कैंसेरियंस कि देखिए हम सब लोग एनर्जी बीइंग्स हैं। जब एक एनर्जी में वाइब्रेट करते हैं ना और कुछ टाइम तक उसी एनर्जी में रहते हैं तो वही एनर्जी कहीं मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाती है। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ साइंस के टर्म में कि इनर्शिया वाली स्टेज आ जाती है और उसी में हम डीप जाते रहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप you know किसी खास रीज़न की वजह से थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, इट्स फाइन, थोड़ा सा टाइम लगता है हमें you know gear up करने के लिए, खुद को मोटिवेट करने के लिए। लेकिन देखिए बहुत टाइम से अगर आप थोड़ा सा लो किसी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं या फिर मोटिवेशन कहीं मिसिंग रहती हुई दिख रही है, तो इस चीज़ पे कॉन्शियसली आप वर्क करें।
यानी कि एक कॉन्शियस एफर्ट डाल के खुद को मोटिवेट करें, वो एक एंथुजियाज्म, वो एक एक्साइटमेंट लेकर आएँ। और जब आप ऐसा करेंगे और थोड़ा सा भी आपकी एनर्जीज बेटर होंगी तो कहीं देखिए वही चीज़ फिर बढ़ती भी जाएगी और आप अपने गोल, अपने मकसद को अचीव भी कर लेंगे। देखिए लो एंथुजियाज्म, लो एक्साइटमेंट में हम अपने गोल, अपने मकसद को नहीं अचीव कर सकते हैं। हमें एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट तो लाना ही पड़ता है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, जो भी एक्सटर्नल लेवल पे हो रहा हो, आप कहीं you know internal level पे खुद को डीमोटिवेट ना होने दें या फिर लो एनर्जीज में आप बियॉन्ड द पॉइंट ना जाएं। स्पेसिफिकली अगर आपको लगे कि भाई आप जा रहे हैं तो फिर से मैं कहूँगी कैसे आप वो एंथुजियाज्म, वो एक्साइटमेंट वापस ला सकते हैं, उस पर आप ज़्यादा फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये कार्ड कहीं स्टेबिलिटी की बात करता है, सिक्योरिटी की बात करता है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर एक ग्राउंडेड महसूस करने की या फिर होने की बात करता है और ब्रॉडर लेवल के लिए कुछ ऐसा ही आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। क्योंकि यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है तो कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि कोई मेल फिगर हैं जिनकी वजह से या जिनकी you know तरफ से एक फाइनेंशियल सपोर्ट या फिर एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं और बहुत डेडिकेटेडली, बहुत डिवोटेडली आप चीज़ों को अपने पर्सनल फ्रंट में करते हुए दिख रहे हैं। आपकी तरफ से बहुत कमिटमेंट रह सकता है या फिर कोई मेल फिगर हैं आपके पर्सनल फ्रंट में जिनकी तरफ से आपके लिए बहुत एक डिवोशन, डेडिकेशन, कमिटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए पर्सनल फ्रंट काफ़ी ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको बताया ही, थोड़ा सा खुद को मोटिवेट करने की ज़रूरत है, वो एंथुजियाज्म, वो एक्साइटमेंट वापस लाने की ज़रूरत है। एंड इन जनरल की एनर्जीज़ के लिए यहाँ पे आप लोगों के लिए द लवर्स का कार्ड है, तो हो सकता है ओवरऑल ब्रॉडर लेवल के लिए रिलेशनशिप्स आपका फोकस है या फिर रिलेशनशिप्स पे आप ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं। एंड यस, अगर हम गाइडेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इस कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि जो भी करें बहुत पैशनेटली करें। हो सकता है आपको कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको इस वीक लेनी पड़े तो आप उसी चीज़ को चूज़ करें जिसको लेकर आप बहुत पैशनेट हैं या फिर जिस चीज़ को आप लव करते हैं, जिस चीज़ को आप एंजॉय करते हैं। ये डिसीजन, ये चॉइस सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, कुछ के लिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट में वर्क से रिलेटेड हो सकता है। तो कोई भी डिसीजन, कोई भी चॉइस, फिर से मैं कहूँगी कैंसेरियंस, अगर आपको इस वीक लेनी पड़ रही है, मेक श्योर कि आप उसी चीज़ को चूज़ करें जिसको लेकर आप बहुत पैशनेट फील करते हैं, बहुत you know आपके मन में लव है, बहुत आप उस चीज़ को एंजॉय करते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है।
इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ रेड इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।